ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट तो इनके हाथ पैर फूल ही जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं। और इतना पूजा पाठ किया, हम मैं उज्जैन का रहने वाला हूँ, हमारे महाकाल मंदिर में अभिषेक वगैरह किए गए, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं। पूजा पाठ से कुछ नहीं होता है, दृढ़ जो है इच्छा शक्ति होना चाहिए जीतने की, वही जीता सकते हैं आप।
कमी
वो तो दिख ही रहा है, इन्होंने जब खेलने का तरीका ही सही नहीं करा, सुबह से पहले टिक के खेल जाते तो लंबा स्कोर बन जाता। इन्होंने चौके छक्के लगाने की कोशिश करी, उसी के चक्कर में ये विकेट गंवाते गए, विकेट गंवाने से स्कोर खड़ा नहीं हो पाया।
किस पर विश्वास था, किसने विश्वास तोड़ दिया, दिल तोड़ दिया?
विराट कोहली पे विश्वास था।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News Patra, मेरा नाम है विनोद शर्मा। इस वक्त मैं ट्रेन में मौजूद हूं, लेकिन आज कहीं ना कहीं इंडिया का वर्ल्ड कप मैच था ऑस्ट्रेलिया के साथ और उम्मीदें लगातार देश की जनता लगा रही थी कि वर्ल्ड कप 2003 का बदला हम लेंगे और 2023 में वर्ल्ड कप हमारे इंडिया के पास आएगा। लेकिन आखिरी में आते आते उम्मीदें उम्मीदों पर पानी फिर गया। आखिर ऐसा क्या हुआ जो टीम लगातार जीतती हुई आ रही थी, आखिर वर्ल्ड कप में 240 रनों पर ही सिमट कर रह गई? अंकल जी क्या कहेंगे, पटाखे की तैयारी थी, दिवाली मनाने की तैयारी थी, लेकिन मन टूट गया।
बिल्कुल साहब, जो है तीन हज़ार के पटाखे जो बचा के रखे थे आज दिन के लिए, लेकिन वो सब पटाखे जो है अन्य लोगों को देना पड़ेंगे ताकि वो दिवाली मना सके। और ये हमेशा से ही देखने में आया है कि ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट तो इनके हाथ पैर फूल ही जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं। और इतना पूजा पाठ किया, हम मैं उज्जैन का रहने वाला हूँ, हमारे महाकाल मंदिर में अभिषेक वगैरह किए गए, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं। पूजा पाठ से कुछ नहीं होता है, दृढ़ जो है इच्छा शक्ति होना चाहिए जीतने की, वही जीता सकते हैं आप।
कमी कहां रह गई?
कमी तो सब सभी में रह गई ना, सभी में जो है अच्छे जो जो है ये के मिसफील्ड किया इन्होंने, और जो बैटिंग जो जहां एक एक दो दो रन बना के जो है इनको शुरू शुरू में लेना थी, दस ओवर में तक तो ये बहुत अच्छा खेल रहे थे, उसके बाद जो है एक एक दो दो रन भी लेना थे तो वहाँ पे भी नहीं ले पाए, चौके छक्के के इंतज़ार में रह गए और उस चक्कर में जो है विकेट गुमाए इन्होंने।
विकेट गुमा गए। क्या लगता है 240 रन का जो एक आ, स्कोर खड़ा किया था वो इनफ नहीं था? लगता है कि 240 रन के स्कोर के चक्कर में ही इंडिया हार गई या स्कोर ज्यादा होना चाहिए था?
स्कोर तो ज़्यादा होता तो फिर ही फायदा था। 240 में क्या बनेगा, वो तो नॉर्मल आदमी एक टुक टुक करके खेलने से भी बना जाएगा 240 रन तो। इन्होंने जो पहले 10 ओवर में खेला है ना, ऐसे टिक के खेलती टीम इंडिया तो आज जीत जाती, सभी का मन खुश हो जाता।
यानी इतना बड़ा, इतनी बड़ी टीम के सामने आप महज 240 रन बना रहे हैं और लगता है कि आपको आप जीत जाएंगे।
वो तो दिख ही रहा है, इन्होंने जब खेलने का तरीका ही सही नहीं करा, सुबह से पहले टिक के खेल जाते तो लंबा स्कोर बन जाता। इन्होंने चौके छक्के लगाने की कोशिश करी, उसी के चक्कर में ये विकेट गंवाते गए, विकेट गंवाने से स्कोर खड़ा नहीं हो पाया।
किस पर विश्वास था, किसने विश्वास तोड़ दिया, दिल तोड़ दिया?
विराट कोहली पे विश्वास था।
कोहली पाजी विश्वास था अंकल जी को, लेकिन तो ने दिन ही तोड़ दिया अंकल जी का। क्या करें लेकिन भाई साहब आप बताओ इधर, एक मिनट एक मिनट भैया जाओ मत यार, आप, आप, आपको भी विश्वास था क्या टीम इंडिया पे आज?
सर विश्वास हमेशा रहेगा, आज भी था और आगे भी रहेगा। ये युद्ध नहीं था जो हार गए तो कुछ नहीं है, है ना बात।
लेकिन कहीं ना कहीं क्या लगता है कि कमी कहाँ नजर आई इस बार? क्या लग रहा है कि क-, अ, अ, टीम को अगली बार किस तरीके से मेहनत करनी चाहिए, कमी कहाँ नजर आई?
सर वो चीज़ हम नहीं बता सकते हैं, वो हमसे अच्छा जानते हैं। अब कमी क्या कहाँ रह गई वो हर व्यक्ति जानता है, ठीक है, हो जाता है।
ओवर कॉन्फिडेंट तो नहीं हो गए आज?
नहीं नहीं सर, कोई ओवर कॉन्फिडेंट नहीं, ठीक है, होता है, ठीक खेले, मेहनत तो उन्होंने भी करी।
ठीक खेले, आपकी तरफ से लगता है कि मेहनत करी।
आज हम यहाँ बात कर रहे हैं, हमसे ज़्यादा दुख उनको हुआ होगा।
बिल्कुल दुख हुआ है, लेकिन देश की जनता को भी दुख हुआ और क्रिकेटर को भी दुख हुआ है। और लोगों से बातचीत करते हैं, आप क्या कहेंगे, कैसे देख रहे थे
जी बिल्कुल कमी रही है टीम में। जिस प्रकार से ग्राउंड नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जो मैच हुआ है उसका रिकॉर्ड देखें तो जो टीम चेस कर रही थी वो जीती हुई है। तो ऐसी स्थिति में भारत को साढ़े तीन सौ रन तो मिनिमम टारगेट रखना चाहिए था, क्योंकि Australia Team है और उसके पास बड़े मैच खेलने का एक्सपीरियंस है, तो कहीं ना कहीं स्कोर ज़्यादा होता तो।
भारत के हार से निराश हैं, सोचा
हम्म।
आप? मा-, जी जी बोलिए बोलिए।
था कि इस बार दीपावली मना, इस बार सोचा था कि अब दीपावली के साथ अभी फटाके फोड़ेंगे तो पूरा देश दीपावली फिर से मनाएगा। बचा, फटाके बचा के रखे थे, पता चला कि फटाके रखे ही रह गए पाकिस्तान की तरह, हमारे पास हमारे फटाके भी इस बार रखे रह गए। अब मौका मौका पाकिस्तान वाले हमको बोलेंगे क्योंकि फाइनल में हम हार गए ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया का दबाव था, भारत ने 199 पे पिछली बार हरा दिया था, तो भारत सोच रहा था कि इस बार भी ऐसा ही रहेगा, पर पिछली बार 199 पे भी उन्होंने विराट कोहली और राहुल ने निकाला था, बाकी विराट कोहली का कैच नहीं छूटता तो वो मैच भी फंसता। तो ऑस्ट्रेलिया को बड़े गेम खेलने का प्रेशर पता है कि कैसे निकालना है। भारतीय खिलाड़ी सूर्य कुमार यादव और राहुल के अलावा कोई भी टिक नहीं पाया। Rohit Sharma ने अच्छी शुरुआत दी, इसके बाद चलो तो गिल ने भी खराब शॉट खेला। इसके बाद जब सूर्य कुमार यादव को पांड्या, पांड्या की कमी हमें सबसे ज़्यादा खली है, क्योंकि पांड्या आते तो बड़ी शॉट खेलते, और अपने सूर्य कुमार यादव को उन्होंने एक ही बॉल फेंकी, उसी पे एक ही शॉट मारते हुए वो आउट हो गए। मतलब पा-, सूर्य कुमार यादव जी को ये समझ नहीं आ रहा था कि हमको इसी बॉल फेंक रहे हैं, इस पे फंसा रहे हैं, सेम टू सेम शॉट खेल रहे हैं और चले गए। इसके बाद वो 48 बॉल 50 बॉल Kuldeep Yadav और शमी को स्ट्राइक दे रहे हैं। मतलब आप मेन बैट्समैन और बॉलर को स्ट्राइक दे रहे हो कि आप मारो, ये कौन सा क्या चल रहा है।
क्या लगता है कहीं दबाव में तो नहीं आ गई टीम, क्योंकि वहाँ मोदी बैग, बैग आ, आए थे, वहाँ पर तमाम बड़े राजनेता वर्ल्ड कप देख रहे थे, ऐसा तो नहीं है कि दबाव में आ गए हो?
देखिए, मैंने, मैंने पेट कमिंग्स का एक वो सुना था, पेट कमिंग्स को जब रिपोर्टरों ने बोला था कि 1,30,000 की भीड़ होगी, तो पेट कमिंग्स ने बोला था कि जब 1,30,000 की भीड़ को हम चुप करेंगे तो हमें उससे भी ज़्यादा मजा आएगा। भारत पे और ज़्यादा प्रेशर था क्योंकि 1,30,000 की भीड़ सब भारत पे प्रेशर बनाए बैठी थी। इतने सारे क्रिकेटर आ रहे थे, इतने सारे सेलिब्रिटी आ रहे थे, तो भारत पे उल्टा दबाव बना रहे थे। भीड़ ने उल्टा भारत पे दबाव बनाने का काम किया। भारत टीम अच्छा खेली है, हमको उनका हेट नहीं करना चाहिए, भारतीय टीम के साथ बुरे वक्त में भी खड़ा रहना चाहिए। फाइनल तक।
बुरे वक्त में खड़ा रहना चाहिए। भैया ने कहा कि भारतीय टीम ने अच्छा खेला, हम भारतीय टीम के साथ हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लगा मन थोड़ा दिल दुखी हुआ कि नहीं यार आज शायद वर्ल्ड कप आना चाहिए था।
मन तो बहुत ही दुखी हुआ, पर क्या करें, ये खेल है, किसी ना किसी को हारना किसी को जीतना पड़ता है।
आज हम हारे, कल जीतेंगे हम, और अच्छा प्रयास करके आगे।
लेकिन अब पाँच साल का इंतजार करना पड़ेगा ना वर्ल्ड कप के लिए, तो
इंतजार तो करना पड़ेगा, पर ऐसा तो नहीं है कि हम वो खेलना ही छोड़ दें, किसी अदर गेम में पहुंच जाएं। हम प्रयास करेंगे और बेहतर तरीके से आएंगे हम अगले वर्ल्ड कप में, और हम अच्छा करेंगे,
अगला वर्ल्ड कप बेहतर करेंगे सर क्या कहेंगे, अगले वर्ल्ड कप की तैयारी करनी चाहिए टीम इंडिया को, सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए कि कहाँ रहने
बेहतर करेंगे जरूर।
वर्ल्ड कप की तैयारी से पहले पहले जो खामियां रही हैं उन पे काम करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे हमारे जो बड़े बड़े खिलाड़ी रहेंगे वो अगले वर्ल्ड कप को खेलेंगे नहीं। उसके मद्देनज़र बैकअप में ही अभी से टीम तैयार करनी चाहिए। अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी आएगा, चैंपियन ट्रॉफी आएगी, बहुत सारी चीज़ें आएंगी, तो पहले से टीम को तैयार करना, क्योंकि शायद हो सकता है रोहित का आखिरी वर्ल्ड कप हो, विराट का आखिरी वर्ल्ड कप हो, शमी, Bumrah, बहुत सारे लोगों का आखिरी वर्ल्ड कप हो सकता है। तो बैकअप टीम अभी से तैयार करनी चाहिए अगली वर्ल्ड कप के लिए। बाकी हम जीतेंगे। जय हिंद, जय भारत।
जीतेंगे,
जीतेंगे जरूर, जरूर जीतेंगे अगला वर्ल्ड कप।
चलिए, हालांकि आज वर्ल्ड कप हमारे हाथ से चला गया, लेकिन देश की जनता अभी भी टीम इंडिया के साथ खड़ी और कह रही है कि हम जीतेंगे और जीत कर अगला वर्ल्ड कप जरूर भारत को लेकर आएंगे। आप इस खबर पर, इस वीडियो पर अपनी राय जरूर रखिए। कैमरामैन शिवम यादव के साथ विनोद शर्मा।